प्रेंड्स यहां पे क्यूब बनाने के लिए सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके से आउटलाइन बनानी है देखे मैं यहां पे फ्री हैंडी बना रहा हूँ क्यूब की आउटलाइन अगर आपको ऐसे नहीं आता है तो आप स्केल का इवस करके भी बना सकते हैं उससे भी आपका क्यूब बन जाएगा तो सबसे पहले आपको क्यूब बना लेना है कुछ इस तरीके से उसके बाद उसके शेडिंग वाले पार्ट में जाना है तो देखिए कुछ इस तरीके से मैं बना रहा हूँ और लेकर आपको इसका शेडू बनाना है कुछ इस तरीके से जो यह वाला सी रही वहां से आपको ऊसका शेडो बनाना है और अभी इस तरीके से शेडिंग कर रहा हूँ स्क्यूब में तीन पार्ट हमें आगे दिखते हैं जो कि हमें शेड करना होते हैं तो यह फर्स्ट वाला पार्ट अब बिल्कुल डायर्क कर दिए कर दीजिए तेन भी पेंसल के मदद से जो कि अंधेरे में होगा और एक पार्ट जहां पर बहुत कौम रोस्ट आ रही होगी वहां पर हमें मिडल टोन देना है यानि कि सिक्सवी पेंसल के या फॉर भी पेंसल के मदद से हमें शेडिंग करनी है देखें कुछ इस तरीके से और एक पार्ट हमें वाइटी छोड़ द में उसे ऐसे ही छोड़ देना है फ्रेंड्स तो देखें यह वाला पार्ट मैंने शेड कर दिया सेकेंड वाला अब हम शेडो को जो हमने मिडल टोन दिया उसी टोन की मदद से ही हम शेडो को भी शेडो का शेड भी हम ऐसे ही करेंगे जो क्यूब का शेडो है उसे देखें कुछ इस तरीके से लेकिन शेडो में थोड़ा सा ग्रेड आएगा जो की डार्क टू लाइट होगा क्यूब के पास वाला हिस्सा थोड़ा सा ज्यादा डार्क होगा और क्यूब के दूर जाते ज जाते उसका शेड़ो थोड़ा लाइट होता जाएगा तो यह त्यान रखेगा फ्रेंड्स उसमें हमें ग्रेडेशन दिखाना होगा तभी हमारी ड्रोइंग बिल्कुल रियालिस्टिक लगेगी और हमें लगेगा कि वहाँ पर क्यूब रखा हुआ है तो देखिए कुछ इस तरी कैसे करना है अब भी मैं फिर से इसे डार कर रहा हूँ इसमें देख सकते हैं कुछ इस तरी कैसे तो देखिए अभी मैं ब्लेंडिंग कर रहा हूँ ब्रस की मदद से ही कर रहा हूँ फेरेंस आप देख सकते हैं तो देखिए यहां पर मैंने शेडो में थोड़ा सा डार्क दिया है तो कि दार्क टू लाइट होगा हमारा शेडो वह ही मैंने इसमेश दिया अप्लाय किया है अभी इसके अंदर जो लाइन्स बची हुई है उसे और जो हमारा हम ब्लेंडिंग करते समय जो भी ग्रेफट बार गया हुआ है उसे हम एरेस कर देंगे कुछी तरीके से फ्रेंड देखे है मैं इसे एरेस कर दे रहा हुँ ताकि पेपर पुरा क्लीन हो जाए तो देखे है तो भी उसके आगे वाले इससे जो आउट लाइन है वह मैं फिर से बना दूगा तो देखे है कुछी तरीके से उमरा ड्रोइंग बनके पूरा तयार हो गया है क्यूब में बिल्कुल अच्छे से शेडिंग मैंने कर दी है आप देख सकते हैं अब इसी तरीके से शेडिंग पूरा तयार हो जाए है जाओ कर देख देख कर देख दो देख पूरा तयार है आप दो आप दिया है झाल झाल